Hello Students, मैं Criminal Procedure Code का Part No.10 पोस्ट कर रहा हूँ, जिसमें हम Sections 421 से लेके 435 तक कवर करेंगे और मैं गगंदीप सिंग, इस वीडियो का होस्ट, अभी एक और अपडेट देना चाहूँगा आपको मैं, कि अगर आप नए वीडियोस देखना चाहते हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्लस इसके साथ ही आपको एक बेल आइकन देखेगा, उसको आप क् इसके बाद जो अब्जेक्टिव टाइब एकजाम के लिए, नेक्स्ट इंपोरेंट सेक्शन है, हूँ में इशू वारंट, वारंट फॉर एक्जिक्यूचन बाइ जज और मेजिस्ट्रेट, सेक्शन 428, नेक्स्ट इंपोरेंट सेक्शन, पिरेट अफ डिटेंशन अंडर मार्शिल्स, सेकेंड पॉइंट, नो सेट ओफ इन केस ओफ इंपोरेंट इन डिफॉल्ट ओफ फाइन, दोनो ही पॉइंट बहुत इंपोरेंट है, 429 सेविंग आप इसको सिर्फ सेक्शन रीड कर सकते हैं, नेक्स्ट सेक्शन 432, पावर तू सस्पेंड और रिमिट सेंट तो यहां पे एक इंपॉर्टन बात है, जहां पे आप नोट कीजिये, बाइ स्टेट गवर्वमेंट और सेंट्र गवर्मेंट और यहां पे आप एक चीत का दियान रखना, कि it is by the consultation of court, it is by consultation of court, next इंपॉर्वर्वर्ट सेक्शन, पावर तू कम्यूट सेंटेंज, इस इसके बाद जो section 433a एन 434 इसको आप रीट करके छोड सकते हैं next section 435 state government to act after consultation with central government in certain cases state government to act after consultation with central government in certain cases इसका भी आप section mark कीजिये 435 और फ्रेंड्स आपको इस वीडियो के तरूम आप एक चीज़ बताना चाहूंगा कि जो next chapter है chapter number 33 provisions as to bail and bonds ये chapter objective type exams even subjective type exams के लिए दोनों के लिए बहुत important है तो आप इसका next video miss मत कीजिए क्योंकि इसका काफी अच्छा coverage दोनों ही exams में है तो next video में आप एक चेक कर सकते है section 436 से लेके section 450 तक thank you students